नमस्ते, गुट मोदिकेया मॉर्निंग, मैं विद्याबुरे, मोदिकेया पूने डीपी और दूसरा डीपी महराश्ट रशावपुरी सातारा सिटी में हैं। आज आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज हम आरोग्य फूड एंड बेवरेज ये सेक्षन देखने बाले हैं। इसमें हम देखेंगे सोल फ्लेवर्स एक्टिव राइस ब्रान ओईल। राइस ब्रान ओईल ब्राउन राइस की तैली या परत से निकाला जाता है। जिससे फाइट राइस तयार करने के दोरान राइस ब्रान के रूप में अलग कर लिया जाता है। राइस ब्रान ओईल सरवाधिक पोशन यूपत एवं स्वास्तेवर्द खाद्य तेलों में से एक है, जिसकी फैटी एसिड सरचना संतुलित होती है और स्मोग पॉइंट अधिक होता है, जिसकी लिए यह खाना पकाने और तलने के कारियों के लिए उप्यूपत है इसकी विशिष्टाए और लाप, इसमें उराइजिनल, टोको फेरोल, टोको ट्राइडनल्स और स्क्वेलीन जैसे प्राकुरूतिक रूप से स्वास्ते को पहतर बनाने वाले एंटि अक्सिडन मुझूद होते है राइस ब्रान ओईल के अलावा किसी अन्य खाद्य तेल में उराइजिनल नहीं पाया चाता है इसमें उच्च मात्रा उराइजिनल होता है 1350 मिलीग्राम प्रती 100 ग्राम अंतर राश्रिय शोध अधियनल ने उराइजिनल की उत्पुत तक हराग को रूप में प्रती दिन 300 मिलीग्राम का सुझा दिया है इसमें विटामिन A और D2 मोजूद है जो स्वास्त को पहतर बनाने में मदद करते है संतुलीज पैड प्रोफाइल में ट्रांसफेड शुन्य होता है राइस ब्रान ओईल के साथ पकाया गया भोजन 15 पुरतीशत तक कम तेल अवशोशित करता है जो इसे और अधिक कीपायती बनाता है कम तेल अवशोशित होने के चलते खाने में कैलरी कम होती है बोजन रुचकर और स्वाधिश्ट लगता है सोल फ्लेवर्स राइस ब्रान ओईल का स्मोक पॉइंट बॉन पॉइंट अधि होता है जिसे से यह खाना पकाने डिप फ्राइं, पैन या स्टर फ्राइंग के लिए उप्यूगता है सेवन की विधी एक्टिव लाइफ के मात्र दो टेबल स्पून लगबग 25 ग्राम में 300 मिली ग्राम ओराइस नौल मिलता है जो वयसको और निश्क्रिय जीवन शैली वाले लोगों के लिए ओईल के सेवन के परामर्शित दैनी खुराख है इसका शेल्फ लाइफ नो मिने है एक्टिव लाइफ राइस प्रान ओईल की स्वाद और कुषबू अच्छी होती है इसमें संतुलित मात्रा में पैटी असिड मौजूद होता है और इसका स्मोक पॉइंट अधिक होता है जो खाना पकाने और तलने के काम के लिए उप्यूपत होता है सोल फ्लेवर्स प्यूर हनी सदियों से यह ग्याथे की शहत पोशन और आउशदिय गुनों का खजाना है मदुमक्य के छत्ते से निकलने वाला मिठा सुनहरा तरल पदार्त संपूर्न शरीर को कई पोशन लाव प्रदान करता है सोल फ्लेवर्स प्यूर हनी सोल फ्लेवर्स प्यूर हनी रिफाइन शुगर की जगह इस्तेमाल किये जा सकने वाला एक स्वास्त वर्दग विकल्प है इसमें संपूर्न प्राकृतिक गुन मौजूद होते है चाहे वजन कम करना हो या त्वचा पाल एवं प्रतिरोधी प्रनाली को पूर्न तहा स्वस्त रखना यह प्राकृतिक स्वीटनर हर दृष्टी से गुनकारी सुनहरास्त करन पदार्द है प्रकृति प्रदक्त तक पधातों से तयार किया गया सोल प्लेवर्स प्योर हनी एक शानदार खाध्य पधात है जिसमें भरपूर मात्रा में एंटी ओक्सिदेंट्स, महत्वपूर्ण विटामिन्स और अत्यावर्षक खनिश्तत्व मौजुद है अपने शरीर को और अधिक ताकदवर बनाने के लिए अपने दैनिक आखार के साथ एक चमच शहद अवश्य ले सोल प्लेवर्स प्योर हनी विट जिंजर एक प्रोप्राइटरी अहिरवेदिक उत्पाध है जो आपके शरीर को नई जोश प्रदान करेगा जिससे आपको तीन भर अधिक ताकद मिलेगी सर्दी के चलते लगातार होने वाली खासी और गले की खराबी चक्कर और उल्टी और फूक न लगने चैसे समस्याओं के लिए जिंजर अर्थात अद्रक का प्रयोग परमपरागत रूप से किया जाता रहा है शहद और अद्रक के विविद अउशदिय गुनों के चलते आयूरवेड में हजारों वर्षों से दोनों का उप्योग होता रहा है बहतरीन एवं स्वादिष्ट शहद के साथ-साथ अद्रक इसे सही माइने में एक उत्तम उत्पाद बनाता है नेक्स्ट हम देखेंगे सोल फ्लेवल्स प्योर हनिविद तूलसी यह एक प्रोप्राइटरी आयूरवेडी कुटपाद है शहद और तूलसी के विविद अउशदिय गुनों के चलते आयूरवेड में हजारों वर्षों से दोनों का उप्योग होता रहा है तूलसी प्रतिरोधी शक्ती को बढ़ाती है श्वसन तंत्र को मजबूत बनाती है और यह उल्जा का एक शांदाल स्त्रोथ है शहद अंटियोक्सिडेंट का एक सम्रुद्ध श्त्रोथ है जिसका स्वास्त के लिए अनेक गुनकारी लाव है तूलसी और शहद के इस मिश्रन में तूलसी प्रतिरोधी शक्ती को बढ़ाती है और शहद इसे स्वाधिष्ट बनाता है उप्योग हेतु निर्देश शहद को ग्रीन टी में मिलाए या इसे अपनी कॉफी या चाय में डाल कर मिलाए अपने ड्रेसिंग या मैरिनेट्स को मिठा करने के लिए शहद का उप्योग करे टोस्ट या पैंकिक्स के ऊपर शहद को बून बून कर डाले अधिक प्राकुरूतिक स्विटनर के रूप में शहद को दही, अनाज या दलिया में मिलाकर सेवन करे सापुत अनाज वाले टोस्ट पर शहद स्प्रेड करें सोल फ्लेवर्स काउगी सोल फ्लेवर्स काउगी नौकेवल खुश्पुदार होता है बलकि इसकी बनावट भी दानेदार होती है जो पोजन को रूची कर वस्वादिष्ट बनाता है इसमें कॉंजूगेटेड लिनोलिक एसिड सील ए ओमेगा थ्री वसीक्स और फैट में गूलन शील विटामिन ए, ई और के मौजूद है जो अच्छा स्वास्त बनाए रखने की दुष्टी से महत्वपूर्ण है इसकी विशेशता है सोल फ्लेवेजी गाय के ताजा दुध से तयार किया जाता है यहां माना जाता है कि हरी घास चरने वाली या हरी घास खिलाए जाने वाली गायों का दुध अनाश वाले या प्रसंस्कृत आखाल खिलाई चाने वाली गायों के दूद की तूलना में हेल्डी फेट का बहतर स्त्रोथ होता है शोट से पता चलता है कि हरी घास खिलाई जाने वाली गायों के दूद में परमपरागद दूद की तुर्णा में अधिक कॉंजुगेटेड लिनोलिक एसिड CLA होता है यह नकेवल खुश्बुदार होता है बलकि इसकी बनावट भी दानेदार होती है जो भोजन को रूची कर वस्वाधिष्ट बनाता है इसमें ओमेगा 3, वसीक्स और फैट में गुलनशिल विटामिन A, E और K मुझूद है जो अच्छा स्वास्त बनाए रफने की दुष्टी से महत्वपूर्ण है परंपरागत रूप से गाय के घी को उर्जा, दिरगायू और जीवन शक्ती का एक अच्छा स्त्रोत माना जाता है गाय के मालिकों द्वारा कमपनी के अपने कलेक्शन सेंटर्स में दूद की सीधी आपूर्टी की चाती है कठोर गुनवत्ता नियंतरन प्रक्रिया के जरिये दूद हसिल किया जाता है ताकि इसमें मिलावट की जरा भी संभाना नहीं जाए दूद की खरीद से लेकर भी बनाने तक के काम में कमपनी सीधे तोर पर शामिल है इसमें किसी भी तीसरे पक्षकी भागीतारी नहीं है सबसे स्वच्छ और सुरक्षित वातावरन में पूर्णताहा स्वचालित उक्रुष्ट सयंत्र में निर्मित सेवन की विधि यह खाना पकाने प्राइइंग गार्निशिंग और मिठाई बनाने के लिए उप्युक्त है सोल फ्लेवर्स अल नैच्रल स्टीविया पाउडर अल नैच्रल स्टीविया पाउडर एक प्राकृतिक स्टीविया रेबा उड़ा प्रजाती के पोधों से निकाला गया है शकर की जगह आसानी से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है इसमें कोई भी कृत्रिम स्टीविया या रसायन नहीं मिला है जिसके चलते यह स्वास्त के प्रती जागरूप लोगों के लिए उप्यूगत है इसकी विशेशता है और लाप मदु में हर डाइबिटीज शूद से पता चला है कि स्टीविया स्वीटनर से बोजन में कैलरी या कार्बोहईडरेट की मारत्रा नहीं बढ़ती उनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है इसका उप्योग डाइबिटीज वाले लोग विभिन प्रकार के खाद्य पदातों खा सकते हैं और स्वस्ता में प्लान का पालन भी कर सकते हैं वजन नियंद्रन स्टीविया में चीनी नहीं होता है और इसमें यदि कैलरी भी होती है तो बहुत ही कम इसे सू संतुलित आहार में शामिल किया जा सकता है और खाद्य पदातों को स्वाध हीन बनाए बिना उर्जा ग्रहन की मात्रा कम की जा सकती है बिलकुल सुरक्षित और स्विक्रूट 100% सुरक्षित और WHO, US, FDA एवं FSSAIE द्वारा स्विक्रूट चीनी की तुलना में स्टीविय का लाब देखते है प्राकुरूतिक चीनी कैलरी की साथ साथ प्राकुरूतिक मिठा स्प्रदान करता है स्टीविया शुन्य कैलरी वाला प्राकुरूतिक स्विक्र है प्राकुरूतिक चीनी अत्यधित मात्रा में लेने पर इससे डायबेटिस और लाइस्टाइल बेमारियों का खत्राव बढ़ सकता है स्टीविया उन लोगों के लिए उप्यूक्त जो स्वास्त और सामान्य फिटनेस को लेकर सजग है प्राकुरूतिक चीनी डायबेटिस लोगों को उप्यूक्त नहीं स्टीविया डायबेटिक लोगों के लिए उप्यूक्त है इसकी 7 कीविदी, 1 ग्राम सोल फ्लेवर औल नैचरल स्टीविया पाउडर, 2 चमत चीनी के बराबर है सोल फ्लेवर टीविया पाउडर का उप्योग सभी डेसर्ट और टेबल टॉप अप्लिकेशन, गन, ठंडे पेयर जैसे चाय, कौफी, लस्ती, नीम्बू पानी और नाश्ते के लिए किया जा सकता है सोल फ्लेवर आवला कैंडी आवला यह सूपर फ्रूट शरीर के संपूर्ण स्वास्त के लिए आवश्यक पोशक तत्वो का पंडार है इसकी विशिष्टाए और लाप Soul Flavors आवला केंडी न केवल गुद्देदार और रजदार है बल्ही यह स्वाधिश्ट भी है जो हर किसी को पसंद आएगा आवला का फ्ल पोशक तत्वों का खजाना है और यह शक्तिशाली एंटियोक्सिजन विटैमिन सी का प्राकूतिक स्त्रोत है इसे अनूठी तक्निक से तयार किया गया है ताकि आवला के फ्ल का अधिकतम गुन इसमें बना रह सके हम जिस तक्निक का उप्योग करते है वह आवला के स्वाद और पोशन मुल्यों को प्रभावित किये बिना आवला कैंडी को अधिक समय तक सरक्षित करने में मदद करती है वेल आवला कैंडी को धीरे धीरे सुखाने की प्रक्रिय का उप्योग कर सुखाया जाता है जो इसे स्वादिश्ट बनाती है चटपटा आवला बनाने के लिए अविरुपेद के सिध्धांतों पर आधरी पाचत मसालों के मिश्रन का उप्योग किया जाता है यह प्ततिरोधी शक्ती को मस्बूत बनाता है बालों को अधिक स्वस्त बनाता है आखों की जोती को बढ़ाता है और त्वचा को कांती में बनाता है दो स्वादिश्ट स्वादों में उबलब्द है मीठा और चटपटा आइंग इसे रोजाला दो बार दो-तीन कैंडेज के रूप में लिया जा सकता है हम सब जानते हैं आवला शरीर की सभी प्रणालियों में नई जान कालता है दिरगायों बनाता है जवापन को अधिक समय तक बरकरार रखता है और शरीर को सामान्य रूप से स्वस्त रखता है रूट ओप दी अर्थ सीटी सी एंड लॉमलिफ्टी बड़े दाने वाले सीटी सी और असम की लंबी पत्तियों वाली परंपरागर्द चाय का एक रस मिश्रन जो अपने संपूर्ण स्वात के साथ आपको जोश पूर्ण अनभो प्रधान करता है असम की बेहतरिन चाय बागानों से द्यान पूर्वक चुनी गई पत्तियों का शांदार मिश्रन जिसे विशेशगो द्वारा तयार किया गया है पिशेश्ताय और लाग स्वात और सुगंद का कड़क संतूलन मिश्रन बड़े दानों वाले CTC और असम की लंबी पत्तियों वाली परमपरागज चाय से तयार किया गया भरपूर संपूर्ण और तेज चाय लीकर प्रधान करता है मन मोहग सुगंद और ताजगी भरापे जोड़ स्वाद प्रधान करता है एंटि ओक्सिडंट्स और पोशब कत्वों से भरपूर्ण सेवन की विधी सामगरी दो कफ के लिए टी लिउस एक से तेड़ चममच पानी तेड़ सो मिली विधी चाय की पत्तियों को कुछ मिनिट के लिए पानी में उबा ले कफ में चान ले अपनी अवर्शक्यता और स्वाद के अनुसार तूद और चीनी डाले तथ्या ग्रीन टी में बायो एक्टिव योगिक होते हैं जो स्वास्थ बहतर बनाते हैं ग्रीन टी में मौझूद योगिक मस्तिश्क की क्रिया को बहतर और आपको अधिक स्मार्ट बनाते हैं ग्रीन टी से फैट कम होता है और शारिरिक प्रदिशन बहतर होता है Green Tea में मौझूद एंटि ओक्सिडन्ट से पिभिन प्रकार के कैंसल्स का खत्रा कम होता है Green Tea गुडापे में अपने मस्तिश्क की रक्षा कर सकता है जिससे आपके लिए Alzheimer और Parkinson's का खत्रा कम हो सकता है तो इसी विशिष्टा के साथ अब हम आगे देखने जा रहे है Fruit of the Earth, Power Green Tea इसमें मौझूपूर मात्रा में एंटि ओक्सिडन्स और कोशब तत्रा मौझूद है जो शेरील पर शक्तिशाली प्रभा डालते है Green Tea को स्वास्त के लिए अत्यनिक पाइदे मन्द माना जाता है और इसके धैनिक सेवन की सलाह दी जाती है ताकि आपकी जीवन शेयली स्वस्त बने इसमें प्राक्रूतिक रूप से पाएजाने वाले अंटि ओक्सिडन्स अधिक मात्रा में मुझूद होते है इसके विशिष्टा है और लाव ग्रीन टी में प्राक्रूतिक रूप से शक्ति शाले अंटि ओक्सिडन्स भरपूर मात्रा में होते है फ्लेवनाइड्स जो अंटि ओक्सिडन्स के रूप में क्रिया करते है एल्थी यानी जो तंत्री का तंत्र पर शान्तिदायव प्रभाव डानने वाला अंटि ओडने वाला एमिनो एसिड है शरीर को फ्री एडिकल से बचाने में मदद करता है बिमारिया और स्वास्ते समस्याओ के खत्रे को कम करता है ग्रीन टी का सेवन करने से कैंसर का कद्रा कम हो सकता है त्वचा को राहत पोचाता है और वजन कम करने में मदद करता है इस तरह से फ्रेंड आज हमने आरोग्यो पूट एंड बेवरेज रेंज इसमें सोल फ्लेवर्स के राइस ब्रान ओईल प्योर हनी, प्योर काउगी, आल नैच्रल स्टीविया पाउडर, अवला कैंडी, सीटी सी, एंड लॉंग लिफ टी, पावर ग्रीन टी, 100% नैच्रल कोकनट ओईल और फ्रूट अफ्ट अफ्ट की कोफी इसके बारे में जानकारी ले है Fruit of the Earth, 100% प्राकुरूतिक नारियल तेल नारियल की खुश्पू और ताजबी लंबे समय तक बनी रहती है विशिश्ताय और लाब बहतरिन गुनवत्ता केरल के मालापार तड़की बहतरिन गुनवत्ता वाले नारियलों से रसर्सकूत मालापार गरी अकनी मिठी सुगंद और गुनवत्ता के लिए विश्व प्रसिद्ध है स्वच्छ तरीके से पैक किया गया लंबे समय तक सुगंद और ताजबी बनी रहती है Edible Grade बहुपयोगी शरीर, बालो और यहां तक की खाना पकाने के लिए भी उपयोगी 7 की विधी Fruit of the Earth 100% Natural Coconut Oil Edible Grade का है आप इसका उपयोग खाना पकाने, बालों में लगाने या शरीर की मालिश करने के लिए कर सकते है यहां रुदय को स्वस्त बनाए रखने और रुदय रोग के खत्रे को कम करने में सहायक है Fruit of the Earth Coffee Fruit of the Earth 100% Pure Instant Coffee इसे ध्यान पूर्वक चुने गए अरेविका और रोबस्टाबिंस का प्रसंस्पूत मिश्रन जो संपूर्ण संतुष्टी प्रधान करता है अरेविका बींस का स्वाद बढ़िया तेज और मीठा होता है और इसकी खुश्बू संतुलित होती है अरेविका की तुल्णा में रोबस्टा में कैफिन का स्थर दो गुना होता है और इने इनके दमदाल स्वाद के लिए जाना चाता है Fruit of the Earth Instant Blended Coffee को ध्यान पुर्वक चुने गए बींस को गूनी गई चक्री में मिला कर तयार किया जाता है इसका स्वाद बेजोड होता है Fruit of the Earth Coffee का लाब उप्यूक्त मिट्टी और परियावर्निय स्थितियों की दुष्टी से देश के सर्वुत्तम शेत्रों में उगाई चाने वाली ग्रीन कॉफी बींस से तयार की गई बींस को हातों से चुना जाता है और लंबे समय तक धूम में सुखाया जाता है जिससे पकने का स्वाद निखर जाता है गूनने की प्रक्रिया दीनी और सावधानी पुर्वट होती है ताकि चीनी और तेल चलकर कार्बनाइस नहो और पॉफी प्राकूती मिठास बनी रहे एक्स्ट्रिक्शन और अग्लोमेरेशन की उननत प्रक्रिया इसे स्मूथ और सुबंदीत बनाती है और इसकी गुनवत्ता ताजा PCV कॉफी जैसी बनी रहती है अच्छी कॉफी एसे बनाए होट कॉफी एक मग में चोटा चमच कॉफी पाउडर डाले स्वाद के अनुसार इसमें सो मिली गर्म पानी या दूद और चीनी डाले अच्छी तरह से मिलाकर गर्मा गर्म परूसे कॉल कॉफी एक सो सतर मिली चील डूद में आधा चोटा चमच कॉफी पाउडर डाले और स्वाद के अनुसार इसमें चीनी मिलाए जागदार या फेनेदार कॉफी तयार करने के लिए ब्लेंडर या शेकर का उप्योग करे तथ्या उप्योगत मात्रा में कॉफी के सेवन से चोकरनापन और ध्यान बढ़ाने के में मदद मिल सकती है यह सूस्ती और धकान को कम करता है और जोश बढ़ाता है यह मानसीक स्वास्त पर सकारात्म प्रभाव डालता है थैंक यू फ्रेंड्स प्रेंड्स